हेलो गाइस तो इसमें हम RBI ASSISTANTmains का Self Given Analysis कर देंगे। अभी मैंने आ, कुछ देर पहले एग्ज़ाम दिखाया हूँ, तो उसमें आ, जो क्वेश्चंस थे वो बहुत ही बेसिक्स लेवल का थे। जो रीजनिंग है, रीजनिंग में मैंने थर्टी सिक्स सॉल्व किया है मैंने, और भी ज़्यादा हो सकता था। मॉक टेस्ट अभी तो नहीं देता हूँ मैं, तो इसीलिए थोड़ा सा कम हो गया, नहीं तो फोर्टी बहुत आसान से फोर्टी आप अटेम्प्ट कर सकते हो अगर अच्छी से प्रिपरेशन हो जाए, ठीक है। तो ये तो अच्छा हुआ रीजनिंग। फिर क्वांट की बारी है, क्वांट में भी वही है कि मैं थोड़ा सा वो मॉक टेस्ट नहीं दिया तो प्रैक्टिस ज़्यादा नहीं था, तो उसी इसकी वजह से मैंने बस ट्वेंटी एट ही अटेम्प्ट कर दिया। उसमें जो डीआई थे बहुत बेसिक लेवल का थे, हाँ कुछ मिसिंग नंबर के क्वेश्चंस थे, उसमें थोड़ा सा टाइम लग गया। उसके बाद एक डीआई में थोड़ा टाइम लग गया, इसीलिए मेरा ट्वेंटी एट अटेम्प्ट था, लेकिन बहुत आसान है, आप इसमें भी कम से कम थर्टी तो अटेम्प्ट कर ही सकते हो। इंग्लिश का भी, भी लेवल बहुत ही आसान था, इंग्लिश में थर्टी वन अटेम्प्ट कर दिया मैंने। कंप्यूटर में भी बहुत बेसिक था, बहुत बेसिक, मतलब इतनी मेरा कंप्यूटर और current affairs बहुत वीक है। कंप्यूटर और जो जी जो current affairs है उसमें ही मेरा मार्क्स कम थे सारे के एग्जाम में, जितने भी एग्जाम्स हुए, तो इसीलिए दिक्कत हुआ। तो इसमें भी क्या हुआ कि कंप्यूटर में अच्छा आ गया, कंप्यूटर में थर्टी वन अटेम्प्ट कर दिया, बहुत ईजी क्वेश्चन थे, बहुत ईजी क्वेश्चन थे, ठीक है। और जो current affairs थे, current affairs में मैंने फोर्टीन अटेम्प्ट कर दिया था, फोर्टीन ही बस मेरे से हुआ, जिसमें भी आठ मेरे पक्के हैं, छः तुक्के वाला है, JMD करके मैंने बस छः ऐसे ही पुट कर दिया, क्योंकि इसमें जो होता है ना आरबीआई में, तो इसका जो कट ऑफ होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, तो जो सेक्शन होता है वो दस के आसपास होता है, तो इसीलिए मैंने फोर्टीन अटेम्प्ट किया, जिसमें थ्री ऑलरेडी गलत है मुझे पता है, ठीक है। तो बाकी का रीजनिंग, क्वांट, इंग्लिश, कंप्यूटर ये बहुत बेसिक, मतलब कि आरआरबी क्लार्क लेवल का था, ये मान के चलो कि आरआरबी क्लार्क मेंस लेवल का था, ठीक है, बिल्कुल सेम था। बस current affairs में मुझे पता नहीं है क्वेश्चन टफ हुआ कि नहीं, क्योंकि मैंने पढ़ा नहीं है current affairs, मैंने बहुत कम पढ़ा है, तो इसलिए मैं नहीं बोल सकता इसके बारे में। लेकिन बाकी तीन जो भी सब्जेक्ट थे बहुत आसान थे, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, जो अगला एग्जाम्स होगा उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। और हाँ, सामने एग्ज़ाम आ रहा है जुलाई से, मान लो कि जुलाई से मान लो कि अपना एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, आईबीपीएस का, वो आरआरबी का एग्ज़ाम और एसबीआई क्लर्क का, मान लो कि जुलाई का लास्ट वीक या फिर अगस्त का फर्स्ट वीक में तो देखने को मिल ही जाएगा एग्ज़ाम। प्रिपरेशन करते रहो और best of luck for your exams. Thank you.